यहाँ पे दिवाली के टाइम हम पूजा भी करते, कभी उन्होंने रोका भी नहीं। जो आर्थिक स्थिति इतनी ज़रा ख़राब हो रही है, नहीं खाएंगे कहाँ से? कोई मुहैया तो करवा भी नहीं रहा इनको, जो मुहैया करवाए इनको यहाँ पे, जो झुग्गी झोपड़ी वालों को सरकार को सोचना भी चाहिए, हर पार्टी को सोचना चाहिए। मैं इनके बीच में पली बड़ी हूँ, मुझे किसी, अभी भी मैं आई हूँ सब्जी खरीद के, मुझे कुछ खतरा महसूस नहीं हुआ। अगर मुझे खतरा महसूस होता तो मैं जी ब्लॉक से सी ब्लॉक में नहीं आती। अगर खतरा मुझे अंदर महसूस होता तो मैं रहती घर के अंदर। मैं निर्माण के बारे में मैं दोनों सरकार से उंगली उठाऊंगी, इसी वजह से किसी सरकार को नहीं छोड़ूंगी। जब 50 सालों से अवैध निर्माण, अगर अवैध अवैध कर रहे, अवैध निर्माण अगर है तो ये पहले से क्यों नहीं कार्रवाई की गई है, आज क्यों हो रही है, आज किस वजह से हो रही है?
तो मैं इस वक्त jahangirpuri में हूँ, दिल्ली के jahangirpuri के सी ब्लॉक में, और मेरे साथ दीप्ति हैं। और दीप्ति मुझे कह रही थी कि आप सरकार से कहिए कि लोगों की भलाई का काम करे, क्योंकि लोगों की हालत बहुत ख़राब है। दीप्ति, क्या कहना चाह रही थी आप?
मैं ये कहना चाहती हूँ कि यहाँ पे जो कबाड़ा बीनने वाले लोग ज़्यादा से ज़्यादा है, अगर इनकी आर्थिक स्थिति इतने दिन से हम भी टाइम से देख रहे हैं, शनिवार के दिन से ऐसा हो रहा है, हंगामा हो रहा है, कबाड़े बीन के चुन के खाने वाले लोग हैं, अगर इनकी आर्थिक स्थिति अभी बंद कर, सरकार से यही बात है कि इनकी आर्थिक स्थिति कुछ ना कुछ काम करे जाए। अगर ये कबाड़े नहीं बिनेंगे तो खाएंगे कहाँ से, इनके बच्चों को कहाँ से देंगे? मैं भी यहाँ से पली बड़ी हूँ, यहाँ से मैं भी बड़ी हूँ, मेरे जी ब्लॉक में शादी भी हुई है और ये मदद करने वाले भी यही है, मेरे फादर नहीं है, सबने करवाया भी शादी इन्होंने। तो यही बात मैं कहना चाहती हूँ कि जो माहौल जो हो रहा है ना ख़राब, हम तो आपस में कभी लड़े नहीं है। यहाँ पे इस गली के अंदर जोरदार 4-5 हैं हिंदू घर, बाकी सारे मोमडन हैं, हर गली में ही ऐसे मिलते रहेंगे आपको सबको, हिंदू ज़्यादा नहीं मिलेंगे। यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे दिवाली के टाइम हम पूजा भी करते, कभी उन्होंने रोका भी नहीं। जो आर्थिक स्थिति इतनी ज़रा ख़राब हो रही है, नहीं खाएंगे कहाँ से? कोई मुहैया तो करवा भी नहीं रहा इनको, जो मुहैया करवाए इनको यहाँ पे, जो झुग्गी झोपड़ी वालों को सरकार को सोचना भी चाहिए, हर पार्टी को सोचना चाहिए। एक सरकार नहीं है जहाँ के यहाँ के जो केजरीवाल जी है, पवन शर्मा जी, जो भी है, आर्थिक स्थिति सबकी इतनी बेकार हो रही है, सबको मुहैया करवाना चाहिए।
दीप्ति, आप, आप अपने, आपका परिचय आपने बताया कि आप हिंदू परिवार से ताल्लुक़ रखती हैं, लेकिन ऐसा माहौल बनाया जा रहा है, खासकर एक विचारधारा के लोग ये कह रहे हैं कि मुसलमान बहुत ज़्यादा नफरत करते हैं, वो बहुत ज़्यादा दंगे भड़काते हैं और हिंदू खतरे में है, हिंदू खतरे में, बार-बार ये कहते हैं।
मैं, मैं नहीं, मैं तो देखो बाहर सबका अलग अलग माइंड है, सब अपनी अपनी सोच रखते हैं। मैं इनके बीच में पली बड़ी हूँ, मुझे किसी, अभी भी मैं आई हूँ सब्जी खरीद के, मुझे कुछ खतरा महसूस नहीं हुआ। अगर मुझे खतरा महसूस होता तो मैं जी ब्लॉक से सी ब्लॉक में नहीं आती।
हम्म, हम्म,
अगर खतरा मुझे अंदर महसूस होता तो मैं रहती घर के अंदर, मैं बाहर निकल के नहीं आती। मुझे पता है यहाँ पे सब जानेंगे, तो वो भी वहाँ पे भी मुझे सब जानते हैं, तो मैं मुझे खतरा महसूस क्यों होगा?
तो आप
जो माहौल ही ख़राब कर रहे और कुछ ही नहीं है।
कुछ नहीं, आप यहीं पली बड़ी हैं, ऐसा माहौल कभी पहले देखा आपने?
नहीं, मेरी उम्र 32 है अभी, ठीक है, 32 में मैं यहाँ पे ब-, ब-, बड़ी भी हुई हूँ, मैं कभी ऐसे माहौल देखी भी नहीं हूँ।
हम्म,
और हम पूजा भी करते हैं, होली भी मनाते हैं, यहाँ पे रोड पे हम करते हैं होली वगैरह सब कुछ करते हैं।
हम्म, हम्म,
आज तक ऐसा माहौल कभी नहीं देखा, कभी नहीं देखा।
कभी नहीं देखा। ये अचानक से कैसे हो गया दीप्ति, क्या वजह लगती है आपको?
अब मुझे भी नहीं पता, मुझे भी नहीं पता, सुनने में आया कि ऐसे ऐसे माहौल हो रहा है, सब भागा दौड़ी है, पत्थरबाजी हो रही है।
हम्म।
मुझे भी इस चीज़ का भी कुछ नॉलेज ही नहीं है, क्योंकि मैं अंदर झुग्गी के अंदर मैं खुद भी रहती हूँ, मुझे इस चीज़ के बारे में खुद को भी नहीं पता कि ऐसे माहौल कैसे होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
सब अपने भगदड़ मच गया, सब घर के अंदर, हम झुग्गी के अंदर रहते हुए सब घर के अंदर घुसे जा रहे हैं, घर के अंदर हम भी अपने बच्चों को लेके घर के अंदर घुसे जा रहे हैं, क्या बात, बाहर खड़े हो, क्या हुआ क्या हुआ, ऐसे ऐसे हो रहे हैं, दोनों समुदाय के बीच में हो रहा है।
हम्म।
मैं और लोगों का मैं मजाक उड़ा रही हूँ, मेरे मैं यहाँ पे पली बड़ी हूँ, कभी हुआ नहीं कुछ ऐसे, मैं विश्वास ही नहीं करती इस बात को। मैं उनको बोल भी रही हूँ खड़े होके कि मैं विश्वास नहीं करती, थोड़ी देर सब भगदड़ मची, सब घर के अंदर, दुकान वुकान सब बंद, सब घर के अंदर घुसे जा रहे हैं।
हम्म। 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 और जो ये कार्रवाई हुई है दीप्ति, आज बुलडोजर चलाया गया, दुकानें और कुछ छोटे-मोटे निर्माण थे उनको ढाया गया, इसके बारे में क्या कहना है आपका?
मैं निर्माण के बारे में मैं दोनों सरकार से उंगली उठाऊंगी, इसी वजह से किसी सरकार को नहीं छोड़ूंगी। जब 50 सालों से अवैध निर्माण अगर अवैध अवैध कर रहे हैं, अवैध निर्माण अगर है तो ये पहले से क्यों नहीं कार्रवाई की गई है, आज क्यों हो रही है, आज किस वजह से हो रही है?
हम्म। हम्म।
कि रोज सबको दिख रहा था कि यहाँ पे अवैध निर्माण हो रहा है, अवैध निर्माण है तो 50 साल से कहाँ गए थे, सरकार कहाँ सोई हुई थी, एमसीडी वाले कहाँ थे जो अवैध निर्माण अवैध निर्माण करे जा रहे, कहाँ थे उस टाइम?
हम्म।
सबको करना चाहिए था इस बात को। आज जैसे दंगा फसाद कुछ बात आ रही है तो आज अवैध निर्माण हो गए, पिछले सालों से इतने सालों कहाँ जिंदा थे सारे, कहाँ थे वो सारे?
और इसी मोहल्ले में क्यों, बाकी ऐसे निर्माण तो हर जगह दिखते हैं हमको।
हाँ बाकी एरिया में, हाँ हर जगह में दिखते, दिल्ली में हर सोसाइटी में हर किसी में जाओ सब जगह में मिलेगा अवैध निर्माण। और ऐसे बात में आज वार्तालाप में हो रहा है कि अवैध निर्माण अवैध निर्माण क्यों हो रहा है, अवैध निर्माण यही होया जा रहा है उनके साथ।
हम्म। नरेंद्र मोदी हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं, अमित शाह गृह मंत्री हैं, आपके यहाँ पे केजरीवाल जो हैं वो मुख्यमंत्री हैं। वो आ, उनके जो समर्थक हैं वो कहते हैं कि भाई हिंदू खतरे में हैं, इस देश में हिंदुओं के ऊपर बहुत जुल्म हो रहे हैं और हिंदुओं को बचाना है, हिंदुओं को जगाना है। तो आप खुद हिंदू हैं, वो आपको जगाने की कोशिश कर रहे हैं और आप कह रहे हैं कि नहीं वो गलत कर रहे हैं।
नहीं, मैं किसी सरकार के खिलाफ पे नहीं हूँ, ठीक है, मैं किसी खिलाफ नहीं, जो आज जो स्थिति है मैं उसके खिलाफ, मैं किसी सरकार के खिलाफ, जो आ-, आज जो स्थिति हर चैनल वाले हर कोई दिखा रहा है, मैं उसके खिलाफ हूँ,
हम्म। चैनल वाले बड़ा आपके यहाँ से रिपोर्टिंग कर रहे हैं कि बाबा का बुलडोजर चल गया यूपी की तरह।
मैं उनके खिलाफ हूँ। बाबा का बुलडोजर चले, किसी का भी चले, मैं तो इस चीज़ का ज़्यादा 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 वो करूँगी कि इतने सालों से कहाँ थे सारे के सारे पार्टी वाले, कहाँ थे, कहाँ थे।
बिल्कुल।
मैं किसी पार्टी में कोई बयानबाजी नहीं देना चाहती, मैं यही कहना चाहती हूँ। जो ये नि-, ये रु-, करा उनका कार्रवाई ठीक है, उन्होंने करा, तो लोगों को पहले बोलना चाहिए था कि हाँ अपनी अपनी चीज़ों को हटा लो। कितने ला-, कितने गरीब लोग एक एक लोन लेके क्या क्या करके कमेटे, एक एक घर पे आके पूछो, जो दुकान भी लगा के रखा है ना उन्होंने भी लोन लेके अपना कार्रवाई काम करा है उन्होंने।
हम्म। हम्म। हम्म।
पहले उन ये जो लोन कौन भरेगा उनका, ये जो काम जो बंद है इनका कौन करेगा काम, जो अभी जो पैसे की इतनी दिक्कत आ रही है इन सब कौन देगा, सब कोई सरकार सोच रही है।
कोई सरकार सोच ही रही इनके बारे में।
अगर मोदी सरकार को आप कोई बात कहना चाहें, अगर वो सुने, वो मन की बात करते हैं लेकिन आपके मन की अगर बात वो सुनना चाहें तो उनको क्या कहना चाहेंगे?
मैं तो मैं मोदी सरकार को यही कहती हूँ, आपके खिलाफ हर मुस्लिम समुदाय से बात करते कि आप मुस्लिम के खिलाफ हो, लेकिन उनको इस टाइम पे कार्रवाई करके उनको भी दिखा दो कि हम आपके खिलाफ नहीं है। यही बो, यही बोलना चाहती हूँ मैं उनको कि आप अच्छी तरीके से कार्रवाई करें, जो आपके नफरत जैसे सब बोलते हैं ना, हम मोदी सरकार के नफरत करते हैं, हम नफरत मुस्लिम समुदाय से जो बोलते हैं, आज ऐसा काम करके दिखा दो कि भाईचारा आपस में और मिल जाए।
भाईचारा कायम हो।
हाँ, हमारा कायम होना चाहिए। जैसे थे हम नॉर्मल ज़िंदगी जीना चाहते हैं, जैसे आते जाते थे हम नॉर्मल ज़िंदगी चाहते हैं, वही नॉर्मल ज़िंदगी हमारी होनी चाहिए।
बिल्कुल, और दीप्ति जैसी एक आम औरत या आम पुरुष की यही कामना रहती है कि वो अपनी रोज़ी रोटी में अपना समय लगाए, अपने बच्चों को पढ़ाए लिखाए और घर चलाए, और ना सा, ना कि ऐसे लफड़ों में इस तरह के जो हिंसा या दंगे हैं उनमें फंसे। ये कामना ज़रूर रहती है और सरकार को चाहिए कि वो यहाँ शांति कायम करे और सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास का जो नारा मोदी सरकार देती है उस पर अमल करे और यहाँ पर सबका साथ सबका विकास करके दिखाए। ये रिपोर्ट jahangirpuri से मैं आपको दिखा रहा था। मेरा नाम सुमित चौहान है और इस वीडियो स्टोरी में मेरी मदद करें मेरे सहयोगी मोहित। फिर किसी वीडियो में मुलाकात होगी आपसे।